नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Phil India solution में। मेरा नाम है Arya Bhushan. आज आप लोगों के लिए लेके आया हूँ 3BHK का फ्लैट जो कि Jaganpura में है। बाईपास से मात्र दो मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पे ये 3BHK का फ्लैट है जो बिक्री के लिए है। देखिए हम लोग पार्किंग में आ चुके हैं। ये पार्किंग स्पेस है जो आपको दिख रहा है और ये जो है ग्राउंड फ्लोर पे ये पार्किंग है जैसा कि आपको दिख रहा है, और उसके ऊपर जो है फ्लैट स्टार्ट है। बेसमेंट में इसमें नहीं पार्किंग है, ग्राउंड फ्लोर पे है। इस बिल्डिंग में दो लिफ्ट है और दो सीढ़ी है। अप्रॉक्स इस बिल्डिंग का एरिया एक बीघे के करीब है। ये टोटल जो बिल्डिंग बना हुआ है एक बीघा में। और आगे हम लोग चलिए आगे देखते हैं फ्लैट में क्या क्या एमिनिटीज़ है और प्राइस का चर्चा हम लोग आगे करेंगे। फ्लैट वाले फ्लोर पे हम लोग पहुंच चुके हैं और देखिए स्टेयर जो है बहुत स्मूथ है। ओल्ड एज के लिए भी ये काफ़ी आरामदायक होगा, चढ़ने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लिफ्ट अगर ख़राब भी हो जाता है, चूँकि दो लिफ्ट है इस ब्लॉक में और दोनों कनेक्टेड है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और बाहर में ये मार्बल का फ्लोरिंग का काम किया गया है। और ये देखिए हम लोग इंटर कर गए हैं हॉल में। ये इंटर करते के साथ एक बड़ा सा बालकनी है जो कि बाईपास की ओर दिखता है अभी। ये देखिए बाईपास है, बाईपास से आप देख रहे होंगे यहाँ पे बहुत नज़दीक है, ज़्यादा दूरी नहीं है। और देखिए यहाँ से देखने में हॉल साइज करीब अप्रॉक्स इसका जो है 200 स्क्वायर फीट से ऊपर का हॉल होगा इसका। काफ़ी चौड़ा है और लंबा भी है। चौड़ा अप्रॉक्स 14 फीट के करीब इसका चौड़ाई है और लंबाई करीब 20 फीट 25 फीट के करीब है। हॉल से हॉल से ही किचन जो है अटैच है। और ये देखिए किचन में दो साइड से स्लैब लगा हुआ है। काफ़ी खूबसूरत काम किया गया है किचन में और किचन का साइज काफ़ी बड़ा है। और एक स्टोर रूम भी है किचन के लिए। ये देखिए एक छोटा सा चार बाई पाँच का, पाँच बाई छः का ये स्टोर रूम होगा अप्रॉक्स। और ये देखिए किचन में दो तरफ से, जैसा कि मैंने आपको स्लैब बताया, दो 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 तीनों साइड से स्लैब लगा हुआ है। और चूँकि स्पेशियस है किचन और लाइटेड और हवादार है किचन। और ये देखिए बेहतरीन डिज़ाइन का टाइल्स भी लगा हुआ है। और ये देखिए यहाँ से हॉल देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है।
और हॉल से ही एक बाथरूम अटैच है जो इंडियन स्टाइल का है। आइए हम लोग फर्स्ट बेडरूम की ओर चलते हैं। और ये फर्स्ट बेडरूम जो है आपको नॉर्थ की ओर इंटर करेंगे हम लोग, जो फर्स्ट बेडरूम है। और जो हम लोग का मेन एंट्रेंस जो था ईस्ट और वेस्ट का है। और ये नॉर्थ की ओर जो है मास्टर बेडरूम है। मास्टर बेडरूम में एक और छोटा सा जो है स्पेस दिया गया है। पूजा रूम या स्टोर रूम भी इसको यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं। ये मास्टर बेडरूम में है। और मास्टर बेडरूम में एक वेस्टर्न स्टाइल का लैट्रिन बाथरूम है, ये देखिए। और काफ़ी ऊपर तक पूरा एकदम टाइल्स लगा हुआ है। नीचे से ऊपर तक बाथरूम में जो है टाइल्स लगाया गया है और कोई यूज नहीं किया गया है, बाथरूम नया ही है और रेडी टू मूव ये फ्लैट है। अप्रॉक्स इसका एरिया जो है 1415 स्क्वायर फीट है, सुपर बिल्डअप एरिया 1415 स्क्वायर फीट। और काफ़ी उम्दा किस्म का काम किया हुआ है। देखिए नीचे जो टाइल्स है एक्चुअली एंटी इसको टाइल्स में स्लिप नहीं करेगा। टाइल्स जो है अगर बाथरूम में जो है टाइल्स ग्रिप का जो टाइल्स होता है स्टैंडर्ड क्वालिटी का, वो यूज़ किया गया है। और ये देखिए मास्टर बेडरूम से बालकनी का व्यू आपको ऐसा दिखेगा। और अप्रॉक्स ये तीन बाई पाँच का बालकनी है। और देखिए इसमें लाइट आ रहा है, काफ़ी खूबसूरत है। और ये देखिए ये बेडरूम से निकलते क्रम में एक सामने बेडरूम है और उसके पहले जो है बाथरूम है, जो इंडियन स्टाइल का मैंने आपको पहले भी बताया कि एक इंडियन स्टाइल का ये बाथरूम दिया गया है और एक वेस्टर्न स्टाइल का बाथरूम काफ़ी बड़ा है और इसमें भी ऊपर से नीचे तक टाइल्स का उपयोग किया गया है। बहुत जगह जो है आपको टाइल्स पूरा बाथरूम में आधा तक ही मिलेगा, लेकिन इसमें जो है ऊपर से लेके नीचे तक बाथरूम में टाइल्स लगा हुआ है। और ये सेकंड बेडरूम हो गया। इसका प्राइस जो है सत्तर लाख रुपया है और आप ऊपर दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे संपर्क कीजिए।
और मित्रों, अगर इस चैनल पे आप लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाले समय में मैं प्रॉपर्टी से रिलेटेड वीडियो इस पे लेके आते रहता हूँ इस चैनल पे। और इसका जो प्राइस है अप्रॉक्स सत्तर लाख है, ठीक है। और ये फिफ्थ फ्लोर का फ्लैट है, फिफ्थ एंड टॉप फ्लोर पे। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि अप्रॉक्स ये 1415 स्क्वायर फीट का फ्लैट है और फिफ्थ फ्लोर पे दो Lift है, दो सीढ़ियाँ हैं और ये अप्रॉक्स तीन साल पुरानी बिल्डिंग है। इसमें अभी 90 परसेंट लोग जो है शिफ्ट कर चुके हैं और बिक्री के लिए सिर्फ एक ही फ्लैट ये अवेलेबल है इस बिल्डिंग में, ठीक है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड रहें तो ऊपर दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे आप संपर्क कीजिए, मैसेज कीजिए। और ज़मीन से रिलेटेड किसी प्रकार की अगर आपकी क्वायरी रहे, Kankarbagh, Jaganpura, Ramkishana Nagar, Patna central school के आसपास, नया ISBT के आसपास, अप्रोक्स मेरे पास जो है प्रॉपर्टी पैंतीस तीस लाख, चालीस लाख, पैंतालीस लाख का प्रॉपर्टी जो लैंड है वो भी अवेलेबल है। जो पैंतीस लाख का होगा, जो रेसिडेंशियल होगा, उसमें आप मकान बना के रह सकते हैं। मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।